पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
Bihar की राजनीति को लेकर के हम लगातार आप तक खबरें पहुंचा रहे हैं। Bihar में लगातार राजनीतिक ट्विस्ट भी हो रहे हैं और इन सारी बातों को लेकर के जो चीज़ें हम आप तक पहुंचा रहे हैं, जो बयान आ रहे हैं, उसके आधार पर एक और बड़ी बात हम आपके सामने लेकर के हाजिर हुए हैं। आज जैसा कि आपको पता है कि एक लाख बीस हज़ार में से लगभग पच्चीस से तीस हज़ार लोगों को नियुक्ति पत्र बांटा जाएगा। शिक्षक बहाली को लेकर के और सरकार अन्य चीज़ों को लेकर के अपनी जो तैयारियां हैं वो पूरी कर चुकी हैं और आज दो बड़े-बड़े इवेंट यहाँ होने हैं। एक तो जहाँ शिक्षकों को नियुक्ति पत्र दी जाएगी, सरकार और सरकार में शामिल दल श्रेय लेने की होड़ में लगे हुए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ सीपीआई की एक बड़ी रैली होने वाली है जिसमें लालू प्रसाद, नीतीश कुमार और अन्य बड़े नेताओं को वहां बुलाया गया है, जिसमें से बहुत सारे लोगों को पहुंचने और बहुत सारे लोगों को नहीं पहुंचने के भी चर्चाएं तेज हो रही हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि एक तरफ जहां ये सब कुछ ठीक होने का दावा किया जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ आखिर नीतीश कुमार किस रास्ते लेकर के जा रहे हैं सरकार और गठबंधन के साथियों को, ये सबसे बड़ा सवाल उत्पन्न हो गया है। क्या नीतीश कुमार एक तरफ जहां कुछ एक्ट करते हैं उसके ठीक दूसरे दिन दूसरा एक्ट कर देते हैं? कल ही आपने देखा होगा कि किस तरह से नीतीश कुमार ने अपनी बातों को रखते हुए जो कहा कि श्रेय लेने की होड़ में नहीं रहना होगा क्योंकि ये सरकार का कंबाइंड एफर्ट है। लेकिन उसके साथ-साथ एक तस्वीर वो थी जहां नीतीश कुमार ऊर्जा विभाग के कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे और संबोधन में उन्होंने दो तीन बातें बड़ी महत्वपूर्ण कही। पहला तो ये कहा कि 2005 से पहले यानी लालू राबड़ी शासन में क्या स्थिति थी इस राज्य की, आप अच्छी तरह से जानते हैं। बिजली की क्या व्यवस्था थी ये भी आप जानते हैं। 700 के जगह पर 7000 मेगावाट बिजली हम लोगों को आपूर्ति कर रहे हैं, ये हमारी उपलब्धि है। लेकिन इसके बाद भी हम श्रेय नहीं लेते हैं। अब इस बात को आप समझिएगा कि एक तरफ नीतीश कुमार ने ये बातें कही और दूसरी तरफ श्रेय नहीं लेने की बात कर रहे हैं। इसके साथ-साथ उन्होंने, अ, उस बैठक में मौजूद आलोक मेहता को भी सामने किया। खैर, इन सारी बातों की चर्चा भी हो ही रही थी कि दूसरे तरफ नीतीश कुमार ने पोस्टर बैनर से नाम ही आउट कर दिया। न तेजस्वी यादव नजर आए, न जिस विभाग की नियुक्ति पत्र दी जा रही है उस विभाग के मंत्री नजर आए। जबकि आपको याद होगा कि कई कार्यक्रम 2015 में हुआ करते थे जिसमें सबका नाम होता था, यहां तक कि लालू प्रसाद की भी तस्वीरें हुआ करती थी। लेकिन तेजस्वी यादव का ही जब नाम नहीं है तो लालू प्रसाद की बात कौन करे। वर्तमान बदली हुई परिस्थिति में नीतीश कुमार ने भले ही उस बैनर पर नाम तेजस्वी यादव का दिया हो, शिक्षा मंत्री का दिया हो या अन्य लोगों का दिया हो, हम चर्चा लगातार कर रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि इस इतने बड़े इवेंट में लालू प्रसाद और ललन सिंह पूरी तरह से आउट हैं। हालांकि ये आप कह सकते हैं कि इनका क्या मतलब, ये सरकार का कार्यक्रम है, लेकिन क्या सरकार के अन्य कार्यक्रमों में इन दोनों की उपस्थिति कभी नहीं हुई है?
पूरा रिकॉर्ड खंगाल करके देखिएगा, आपको सब कुछ पता चल जाएगा और नीतीश कुमार के इस फैसले के पीछे की कहानी कुछ अलग बयां कर रही है। आने वाले समय में Bihar की राजनीति में क्या कुछ होना है इसका अंदेशा तो लगाया जा रहा है, लेकिन जिस रास्ते Bihar की राजनीति निकल पड़ी है उसमें एक तरफ जहां शिक्षकों को नियुक्ति पत्र दे करके अपनी पीठ अपने थपथपाने की बात चल रही है, वहीं श्रेय लेने की होड़ में जो राष्ट्रीय जनता दल है वो भी पीछे नहीं है। कांग्रेस का भी कहना है कि ये कंबाइंड एफर्ट है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इस पूरे कार्यक्रम में कांग्रेस के तरफ से भी किसी को निमंत्रण नहीं है, किसी का भी नाम ऊपर में नहीं लिखा हुआ है। यानी कि सीधी तौर पे आप समझ लीजिए कि सरकार के दो ही अंग हैं। और ये बात कहते हुए जीतन राम मांझी इस गठबंधन से बाहर चले गए थे कि सुनी नहीं जाती हमारी बातें और दो लोग बैठ करके जो फैसला कर लेते हैं वो सर्वमान्य होना पड़ता है या मानना ही मजबूरी हो जाती है। लेकिन अब तो स्थिति जो सामने आ गई है कि लालू प्रसाद जो फैसला करते हैं उसे नीतीश कुमार नहीं मानते हैं और नीतीश कुमार जो फैसला करते हैं उसमें लालू प्रसाद, ललन सिंह का नाम तक नहीं होता है। अब देखना दिलचस्प होगा कि आगे इसकी कहानी कौन सा रूप दिखाती है, लेकिन इतना तो तय मान के चलिए कि जो वर्तमान बदली हुई परिस्थिति है उसमें ये नीतीश कुमार का फाइनल पंच भी हो सकता है। इस नियुक्ति पत्र के बाद Bihar की राजनीति में क्या कुछ नजर आएगा वो देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। लेकिन एक बात तो समझ लीजिए कि नीतीश कुमार ने तेजस्वी यादव को छोड़िए ना, बाकी सबको साइड करते हुए ललन सिंह और लालू प्रसाद को भी किनारे बैठा दिया है। आज एक बैठक में, एक मीटिंग में लालू प्रसाद और नीतीश कुमार को एक ही मंच पर रहना है, वहां क्या स्थितियां होती है ये भी देखना दिलचस्प होगा। हमारी नज़र पूरी तरह से Bihar की राजनीति पर और Bihar में होने वाली हर छोटी बड़ी घटना पर है। आज के दोनों इवेंट पर हमारी नज़र है। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ, क्योंकि कोई खबर आपसे मिस न कर जाए। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।